हेलो से लेटिर उसमें आप लोग का स्वागते और मंड़ा आगया नो तो करमा गरम माहोल हो गया और साथ में ने करमा गरम टेक्टिव से यहाँ पर ले के आगया हूँ हमेशे की तरह और वैसे दुपैर में हमने एक वीडियो अप्लोट किया था जहाँ पर मैंने आप लोग को गाइड किया हूँ कि एक स्मार्टफोन में हमें आज कल 3-4-5 कैमरेस मिल रहे हैं तो क्या हमें इन सारे कैमरे की जरूट है या एक मार्केटिंग घीमिक है या फिर एक कैमरा ही काफी है जिसमें better processing मिलती है उसमें पोल रखा तो तो काफी सारे लोग ने अविसली यही का कि एक कैमरा भी चलेगा जिसमें better processing होगी तो वे वीडियो जरूर से देखना और इस वीडियो के नीचे भी मुझे कमेंट करके बताई कि एक स्मार्टफोन से एक कैमरे से आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है वीडियो पसना है कि दोस्तों तो लाइक करना टेक्नूस पर खूब सारा लाइक दीजिए और फड़ावट से आज की टेक्नूस शुरू करते हैं तो पहले कबर की बात करते हैं यहाँ पर अलीबाबा से इंडिया का अलीबाबा 40 चोर नहीं मैं बात करना हूँ चाइना की e-commerce giant अलीबाबा इसके बारों तो आपने सुनाई होगा वैसे और दोस्तों हर साल इनका एक single shopping day event होता है मतलब साल में एक बार एक दिन वो एक sale आता है और पिछले साल भी हुआ था तो उस दिन उन्होंने 30 billion dollar का sale किया था मतलब 2,14,000 क्रोड का sale हो था हमें लग रहा कि बहुत ज्यादा है वैसे वो बहुत ज्यादा होता है लेकिन इस साल भी हुआ और इस साल तो शुरू के 9 गंटे में ही 23 billion dollar हो चुके थे मतलब 1,60,000 क्रोड तो starting के 9 गंटे में हो गया था और starting के 1 minute में 1 billion dollar का sale हुआ मतलब 7,000 क्रोड का तो 1 minute में ही हो गया था और 1 गंटे में 85,000 क्रोड का उन्होंने sale किया यह estimated जो उन्होंने बता है इतना ज्यादा sale हो रहा है मतलब मैं आपसे क्या बता हो लेकिन जाते देख fact की बात करूँ तो यह जो company ना इसकी जो value है ना वो globally market value की में बात कर रहा हो वो 486 billion dollar किये मतलब 34,70,000 क्रोड रुपए है तो यहाँ पर दोस्तों MediaTek की तरफ से खबर आ रही है और finally दोस्तों MediaTek अपने Helio M70 5G modern को जो वो launch कर रहा है officially जी हाँ 26 November की date निकल कर आईए और उसके बात हमें बहुत सारे smart phones में यह देखने को मिलेगा जैसे कि Qualcomm का 5G है तो आप MediaTek भी कैसे पीछे हटेगा काफी टाइम से यह टेस्टिंग में चल रहाता तो आप Helio M70 5G modern में जिसमें 4.7 GB based की download और 2.5 GB based की आपको upload मिलेगी उसके लाबा भी बहुत सारे unique features है obviously यह 7NM पर based होगा जो 26 November को आएगा और यही same modem लगेगा Redmi K30 में जिसमें हमें पता चल रहा है ना कि MediaTek का प्रोसेसर होगा वो वही chip होगी जिसमें यह वाला modem लगवा के Redmi K30 में जो वो गुसा के आपको देने वाले है देखते हैं दोस्तों मुझे लग रहा है इसलिए वो लग जल्दी launch कर रहे है ताकि Redmi K30 हमें साल की end में देखने को मिलेगा आएगा मैं आपको ज़रू से इसके बारे में बता दूगा तो यहाँ दोस्तों WhatsApp के तरफ से ख़बर आ रही है और WhatsApp के जो co-founder I mean ex-co-founder Brian Acton जो है वो Facebook का पीछा नहीं छोड़ रहे है एक वक्त जब उन्होंने WhatsApp को quit किया था तो reason उन्होंने बताया था Mark Zuckerberg को कि भाई वो मुझे force कर रहे थे कि मैं WhatsApp में भी moderation जो शुरू कर दू मतलब ads डालना शुरू कर दू और वो मुझे नहीं पसंद था इसलिए मैंने quit कर दिया और उस वक्त जब उन्होंने quit किया था तो उन्होंने एक trend ट्रेंटर पे छोड़ दिया था और वो था hashtag delete Facebook और अब भी वो यही बुर रहे कि हम सभी लोगों को alert कर रहे कि Facebook आगे चलके हम सभी लोग लिए नुकसान दे हो सकता है हमारे बहुत सारे डेटा कॉंप्रमाइस किये जा सकते है ऐसा Brian Acton ने कहा था और अब भी वो वही same trend चलाने की कोशिश कर रहे है और वो है hashtag delete Facebook यह है WhatsApp क co-founder I mean ex-co-founder Brian Acton की बाते जो उन्होंने इसा बताया है वैसे क्या लगता है दोस्तों मैं तो personally Facebook अभी यूज करना बंदी कर दिया हूँ इतने scams हो रहे ना कि मैं खुँद डर रहा हूँ आप मुझे comment करके बता ही hashtag delete Facebook या फिर नहीं तो यहाँ पर दोस्तों Instagram की तरफ से खावर आ रही है और Instagram यहाँ पर बहुत ज्यादा serious होता जा रहा है अपने users को लेके दिया है क्योंकि Instagram वैसे काफे सारे countries में एक नहीं feature को जो वो test कर रहा है फिलाल के लिए जिसमें Australia, New Zealand, Canada वैसे बहुत सारे countries included है अब US में भी उनने इसकी testing शुरू कर दिये जहां पर आप सभी लोग जो भी post Instagram पर देखते हैं उसके जो likes होती है वो आपको नहीं दिखेगी वो hide रहेगी मतलब दूसरे लोग जो public होती है वो नहीं देख सकेंगे लेकिन जो बंदा है जो post करता है उसको अपने dashboard में वहीं कहीं पर भी जो देखने को मिल जाएगा इससे वो लोग ये चार है कि बाई कुछ लोग नहीं होते है जो लोग नहीं चाते है कि उनके post पर कम like आए और मायूस हो जाए उसको hide कर रहे है ताकि लोगों को सामने को चीज ना है तो ये कुछ testing अभी US में शुरू करती है फाइनल उसके बाद उसको globally release करेगी और इंडिया में भी Instagram पर next time से जो भी post आप देखते है उस पर जो likes आती है वो numbers आपको नहीं दिखाए देगे अब भाई live photos निकल कर आ चुके है जहां वीवो के उपर एक user ने कुछ photos जो शेर किया श्लैश गेर ने भी काफी मदद कि इसमें जहां पर ये देखेंगे ये मेरे क्याल से एक prototype device है जो देखेंगे एक बंदे के हाथ में जहां पर आपको ये बताया जार कि OnePlus 8 या फिर OnePlus 8 Pro हो और OnePlus का oxygen always पीस में चल रहा है लेकिन उपर की दुरफ गौर करते तो इस बार आपको dual punchol selfie दिख रही है जी हां गौर से दिखेगा तो आपको दिखेगा इससे ये पता चल रहा है कि ये OnePlus का एक नया फोन है जो वाकई में या पर है और हमें आगे चल के देखने को मिल सकता है देखे काफी interesting लग रहा है वैसे दोस्तों dual punchol selfie और कैसा लग रहा है वो आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो यहापर दोस्तों Xiaomi की तरफ से ख़बर आ रही है और मैंने आपसे पहले ही कहाता है कि जब दूसरी कोई company नहीं technology लेकि आती तो Xiaomi नहीं हमेशा उसका double करता है लेकि से तो उनका prototype आया था उलड़ी जो dual fold होता था उसके बार में तो में कुछ पता नहीं है लेकिन अब यहाँ पर एक नया patent द्वारा यह पता चड़ा है कि इस foldable smartphone में Xiaomi के हमें पांच पांच पॉप-प camera देखने को मिलेगा मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ इस patent में आपर दिखा iPhone Pro में है लेकिन इसमें पांच होने वाला है जो foldable smartphone के रूप में हैंगा अलो डिवा शावी क्या करता है मतलब और क्या चाहता है यह आज तक नहीं पता चला लेकिन यह देखके मुझे बहुत हैरानी हुए वैसे आपको क्या लगता है इसके बार में आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों Samsung की तरफ से खावर आ रही है और M Series Samsung की M Series exclusively हमें online ही जो देखने को मिलती है और अच्छे चलते हैं जब तक M40 नहीं था तब तक तो बहुत अच्छा चल रहा था लेकिन अब यहाँ पर दोस्तों Samsung अपनी Galaxy M50 को भी बहुत जल्दी ही इंडि इवन मोबाइल पता चल रहा है कि Samsung ने भाई कुछ retail में offline में कुछ एक note भेजा था upcoming M Series device के बारे में उन्होंने कहां के आने वाला है वगरा वगरा उससे यह पता चल रहा है कि obviously M40 के बाद हमें अभी M50 भी जो वो देखने को मिलेगा लेकिन इससे एक हैरानी की बात है कि M Series जो वह Samsung यह सिर्फ online ही मिलती है मतलब exclusively online होती है अब जब उन्हें ने offline में यह note भेजा इसका मतलब शायद इस बार वो लोग उसका offline में भी presence जो वो बना के रख सकते है offline और online दोनों में अब पता नहीं लेकिन M50 तो है वो आ सकता है बहुत जल्दी आ सकता है इस साल की end में आपको देखने को मिलेगा और उसमें क्या होगा अभी कुछ नहीं बता लेकिन yes it will come बहुत जल्दी मेरे पास भी रहेगा क्या आपको बता है कि दोस्तों Google जब नया नया था Google का यह जो Google search engine जब आया था तो एक time पर उस वक्ती में बात करो per second सिफ 30 से 50 pages जो वो process कर पाता थ अब दोस्तों Google per second millions of pages को process कर पाता है imagine technology देख लोग कितनी advance हो गई है कि companies उसका कितने अच्छे से फाइदा उठा थी आज करता आपको आज कर दोस्तों पसना है कि अगर आपको पसना तो जब्स वीडियो को लाइक कर रही है मैंसे आप लोग के लिए डिले टेक नूस लाता तो आप मुझे इस वीडियो के ने बिचे आप